नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल perfect trading में। तो आज हम कुछ basics of share market सीखेंगे। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप पार्ट वन है। मैं इसे इसे दस पार्ट बनाने की कोशिश करूंगा जिसमें लगभग सारा basics आपका कवर हो जाए। ये बहुत लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर हमें basics नहीं पता, जो बिगिनर होते हैं वगैरह। मैंने उनको भी बोला है कि हमारा training प्रोग्राम में भी ये बेसिक हो गई है और भी मैं डिटेल ले लूँगा उधर, लेकिन हमारे यूट्यूब दोस्तों के लिए मैं ये बना रहा हूँ दस पार्ट, ताकि वो भी basics जो ऊपर ऊपर के basics होते हैं share market के वो जान ले और फिर training को इनरोल कर सके। training में भी मैं सब सिखाऊंगा, उधर एडवांस एनालिसिस है, technical analysis है, fundamental analysis है और हमारा सीक्रेट सेटअप भी है जो हर बार नो लॉस में निकलता है, मतलब हर दिन प्रॉफिट दिलाता है। कैपिटल के टेन टू ट्वेंटी परसेंट तो कैपिटल हम आराम से लगभग दिन में कमा लेते हैं। तो एक बार आप जुड़ जाए उधर, भरोसा कीजिए, आपकी अगर लाइफ चेंज नहीं हो गई तो ये मेरा वादा है कि आप भी share market के मास्टर बन जाओगे। तो चलिए ये शुरू करते हैं basic of share market, जिसमें मैं आज आपको दो तीन इम्पॉर्टेंट कैंडल के टाइप और उसके यूजेस बता दूंगा। जैसे कि नीचे आप देख सकते हैं मैंने पिक्चर भी डाली है कि bullish engulfing, bearish engulfing, harami, dark cloud cover, rising sun, ये बहुत सारे पैटर्न होते हैं। लेकिन सबका सवाल ये रहता है कि सर इस पैटर्न से हम ट्रेड नहीं कर सकते, या फिर ये पैटर्न सिर्फ पढ़ के हम ट्रेड ले ट्रेड लेकर लॉस कर देते हैं, या अच्छा सा प्रॉफिट नहीं होता, जितना चाहिए उतना टारगेट कंप्लीट नहीं होता। और ये सच बात है कि सिर्फ कैंडल देखकर आप कोई ट्रेड नहीं कर सकते। मतलब सिर्फ कैंडल का टाइप देखकर अगर आप ये गेस कर लेंगे कि ये बायर ज़्यादा आ गए और ये भी बुलिश होने वाला है, या सेलर ज़्यादा आ गए ये बेरिश होने वाला है, इस इससे कोई मतलब नहीं। अगर ऐसा होता तो सभी आज करोड़पति हो जाते, ये इतना आसान नहीं रहता। ये प्रॉपर लर्न करके हमें हमारे सेटअप में ये हमें डालना पड़ता है। और हमने हमारा सेटअप भी ऐसा बनाया कि जिसमें कैंडल का एकदम बेसिक नॉलेज हो तो भी हमें चलता है। जो कि जो नॉलेज हमें ज़रूरी है वो मैं आपको इधर बता दूंगा कि दो तीन जो इम्पोर्टेंट कैंडल टाइप्स है वो कैसे करनी है। तो चलिए चलते हमारे एक मेरे पास पीडीएफ है उसकी तरफ चलते हैं, वो मैं TELEGRAM CHANNEL में शेयर कर दूंगा ताकि आप वो उधर भी देख सकते हैं। चलो तब तक लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए the candle stick candle stick trading bible, ये बाइबल है कैंडल स्टिक trading का। ये पीडीएफ मैंने टेलीग्राम में शेयर कर दी है, आप टेलीग्राम की लिंक मैंने दे दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, आप ज्वाइन हो सकते हैं उधर और ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और हमारा training प्रोग्राम की फ़ीस वगैरह सब देख सकते हैं। ये देखिए कैंडल स्टिक थी जो मुनिशिया होमा इसने इन्वेंट की है। ये देखिए जापानीज का है, ये the most successful trader in trader in history से कहा जाता है, क्योंकि उसने कैंडल स्टिक पैटर्न वगैरह बनाए और उसके भरोसे पे बहुत ट्रेड कर दिए थे।
ये देखिए मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ, ये पूरी इंफॉर्मेशन। ये देखिए कैंडल स्टिक पैटर्न रहते, engulfing bar candle, doji candle, dragon fly, grave stone, morning star, evening star, hammer candle stick, shooting star, harami pattern, tweezer tops and bottom. ये ऐसी चीज़ है कि ये हम हर बार प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं कि हम लाइव trading में इसे यूज़ कर सके, लेकिन ये जस्ट हमें इंफॉर्मेशन के लिए मालूम होनी चाहिए ताकि अगर कभी हम किसी चीज़ में फंस जाए तो इसका यूज़ कर सके। चलिए मैं दो तीन जो इम्पोर्टेंट कैंडल्स है उसका मैं आपको बता देता हूँ कैसा रहता है। ये देखिए पहले मैं आपको कैंडल स्टिक क्या होती है वो समझा देता हूँ। अगर ये ये समझो, ये देखिए इधर जो व्हाइट में दी है वो एक्चुअली ग्रीन है और ये ब्लैक में दी है जो रेड है। अगर ग्रीन कैंडल बनती है तो उसका क्लोज कभी भी ऊपर होता है और हाई ऊपर, हाई तो दोनों कैंडल का सेम होगा। ये देखिए हाई हाई ऊपर ही रहेगा। और लेकिन जब ये कैंडल ग्रीन होगी तो उसका क्लोज ऊपर होगा, ओपन नीचे से होगी, क्योंकि ये बुलिश कैंडल है और ये बीरिश कैंडल, इसीलिए इसका ओपन ऊपर होगा और क्लोज नीचे हो जाएगा, क्योंकि ये बीरिश कैंडल है, जो कि हमें हमारे सेटअप में बहुत काम आने वाला है कि क्लोज कहाँ होती है ग्रीन कैंडल और रेड कैंडल क्लोज कहाँ होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम हमारे सेटअप में ये बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं कि ये क्लोज किधर होती है, ओपन किधर होती है और इसकी लोअर शेडो कहाँ तक गई और अपर शेडो कहाँ तक गई। मतलब ये जो सिर्फ स्टिक रहती है इसे शेडो कहते हैं, ये नीचे की स्टिक कहते हैं, इसे लोअर शेडो कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको कैंडल स्टिक कैसी होती है ये बताया है इधर। तो हम अब पैटर्न्स देखते हैं। ये देखिए बियरिश इनगल्फिंग बार कैंडल है पहली, इसमें ये देख सकते हैं आपकी ये स्मॉल बॉडी है, ये ग्रीन कैंडल है, और ये जो बिग बॉडी है मतलब लॉन्ग बॉडी है ये है रेड कैंडल, और इसकी ओपनिंग प्राइस इधर है, क्लोजिंग प्राइस इधर है। इसका मतलब क्या है इस कैंडल का कि ये सेलर बहुत कंट्रोल में आ चुके हैं मार्केट के, मतलब ये शेयर सेल की तरफ जा सकता है और सेलर का कंट्रोल बहुत ज़्यादा है बायर की तुलना में। समझ गए आप? तो हम अगला टाइप देखते हैं। अगले टाइप के पहले से आप ये देख सकते हैं, ये देखिए बीरिश इनगल्फिंग है। ये अगर ऐसा पैटर्न आ जाता है, ये देखिए मार्केट सीधा नीचे चला गया। ये सिर्फ एग्जांपल है, इसके भरोसे ट्रेड मत कीजिए। हमारा सेटअप है, हम उसमें बता देंगे कि ये कैसे फिट करना है। ये सिर्फ मैं एग्जांपल के लिए ले रहा हूँ। और पूरी उसकी अपोजिट जो है वो है बुलिश इनगल्फिंग बार। ये देखिए ये छोटी रेड होगी और बड़ी ग्रीन होगी और ये मार्केट ऊपर की तरफ उछलेगा, मतलब बायर कंट्रोल में हो गए। समझ गए आप? ये पीडीएफ में सब कुछ है, मैं ये डाल दूंगा टेलीग्राम में, उधर ज्वाइन हो जाइए और ये पीडीएफ डाउनलोड के आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ये देखिए ये ऊपर चला गया मार्केट।
और सेकंड इंपॉर्टेंट कैंडल है ये है दो, डोजी कैंडल स्टिक, इसे डोजी कहते हैं, जहाँ पे क्लोजिंग और ओपनिंग प्राइस सेम रहती है, मतलब जहाँ शेयर क्लोज हुआ, जहाँ ओपन हुआ वही क्लोज हुआ, और ये हाईएस्ट और लोवेस्ट प्राइस रहती है। इसका मतलब क्या है कि ये जहाँ भी फॉर्म होता है, समझो ये ऊपर फॉर्म हो गया तो उधर उधर से मार्केट रिवर्स हो जाएगा, मतलब मार्केट नीचे चला जाएगा। अगर ये नीचे फॉर्म हो गया तो मार्केट रिवर्स होके ऊपर चला जाएगा। ये सिर्फ इसके मीनिंग है, ये एक्चुअल में आप इसके भरोसे ट्रेड मत करो, आप लॉस कर जाओगे, क्योंकि सिर्फ कैंडल स्टिक के भरोसे ट्रेड नहीं करना है हमें, हमें एक प्रॉपर सेटअप में रिस्क और मनी मैनेजमेंट के साथ ही ट्रेड करना है। मैं सिर्फ आपको ये समझा रहा हूँ basics. ये देखिए एग्जाम्पल के लिए ये इन्होंने दे रखा है, दोजी कैंडल अगर ऊपर फॉर्म होती है तो ये देखिए ट्रेंड रिवर्स हो गया और ये नीचे चला गया मार्केट। ऐसे ट्रेंड रिवर्सल कैंडल कहते हैं, इसीलिए इंपॉर्टेंट कैंडल। ये देखिए हैमर है, हैमर पिन बार कैंडल कहते हैं, मतलब ये बायर इस प्राइस को पूरी तरह से ऊपर खींच के ले आ गए और ये ऊपर की तरफ ग्रीन फॉर्म हो गई। इसका मतलब क्या होता है कि अगर बॉटम में ये बन जाए तो वहाँ से ट्रेंड रिवर्स होके प्राइस अप मूव कर जाएगी। ये देखिए मैं इधर आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ, ये आप देख सकते हैं, ये देखिए, और ये मार्केट ऊपर चला गया। और उसका अपोजिट रहता है शूटिंग स्टार। ये देखिए शूटिंग स्टार ऊपर फॉर्म होता है और वहाँ से मार्केट नीचे चला जाता है। ये एग्जांपल आप देख सकते हैं, ये देखिए कैसे मार्केट नीचे हुआ है शूटिंग स्टार पे। लेकिन मैं आपसे फिर एक बार कह रहा हूँ, सिर्फ ये देख के आप ट्रेड मत कीजिए, आप लॉस कर दोगे। इसीलिए प्रॉपर training लीजिए, ज्वाइन हो जाइए और फिर आपको मैं बता दूंगा कि ये कैसा रहता है। और ये हरामी कैंडल पैटर्न क्या होता है, माराबोजू पैटर्न क्या होता है, ये आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। फिर हम डिटेल में training में तो इसका सबका डिस्कशन करेंगे। तब तक के लिए चलिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मैंने ये जो कुछ इंपॉर्टेंट कैंडल थी वो कवर कर दी, बाकी तो सब हम लेंगे ही बेसिक training में, वहाँ एडवांस fundamental analysis सब होगा। और मैं एक बार फिर से कह रहा हूँ कि एक बार जुड़ जाइए, फिर आपके सब सपने सच हो सकते हैं, आपकी लाइफ बदल सकती है एक बार अगर आप जुड़ गए तो। ज़्यादा सोचिए मत, आपने बहुत जगह पैसे गंवाए होंगे, एक बार इधर देख, देख के देखिए, फिर आप रिजल्ट बत-, रिजल्ट एक बार आप देखोगे तो फिर आप भरोसा करने लगोगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।